हलो दोस्तों मैं हूँ आपका ओश्ट और दोस्त मनोज और आज के वलोग में हम जाने वाले बारत का एक मातर मन्दी जो अरावली परवस्त संक लामा इस्टित है आप लोग जानी गए होंगे सवत माता के बरवाड़ में तो मैं हूँ अभी गाउं पे और लगबग यहां से 120 किलोमेटर है और सवाई मादुपूर से लगबग 25 किलोमेटर है और अभी टायम हुआ है साड़ी आठ बच चुके हैं तो वीडियो को करते हैं स्टार्ट और एंड तक बने रहना तो आज के वीडियो में आप लोगों को माताजी के दर्सम करवाने हो ले हैं तो वीडियो करते हैं स्टार्ट कि दोस्तों अभी हम पहुंच गए दर्गड और लगबग यहां से भी 50 किलमेटर हो रहे हैं तो एक डेट गन डाउन लगेगा भी जाने में और सार सब्सक्राइब तो चल चुके हैं अभी तक तो जब से चलें तब से नास्ता वगेरा कुछ ने तो तोड़ा बहुत कुछ का पी लेता हैं क्योंकि खान अभी भी लेट बनेगा वापर तो चलते हैं कुछ खा लेता हैं तो जब से चलते हैं तो दोस्तों फाइनली हम पहुंच चुगे हैं जोत कबरोडा मंदिविदेश को पीचे और अभी बच चुगे हैं एक दूप नितांडो मचारका है और लगबक इसमें 800 या जार सीड़ियां है उनको चड़ना है तो हालत को बोट कराब को निवाली हम लगो की आज किसी तरगातिवार है ना छोत है फिर भी इतनी वीड़ अप्सोचो जब यहां पर करवाचोत पर मेला लगता होगा तो कितनी वीड़ होगी लग पे रखने की जगह नहीं होती है कि बहुत ही ज़्यादा तक चुके हैं थोड़ा विश्रम कल जाते हैं और यहां से एक बार नजरा बताता हूं अब लोग ने बाद नोटेस के लोगी यहां पर जिदनी भी सीड़ें उसके उपर चदर कसे होए है ताकि जो भी सड़ दालो आये ना उसको ज्यादा दिक्कत नहीं होए गर्मी में बरसात में जैसे कि गर्मी पे ज्यादा होती है कि इसुर्य का प्रकास होता है और वेसे वेसे बहुत जाधा गर्मी होती है और जो जाधा गरम होती है और तच्छाड़ने में थिक्कत आ सकते हैं लेकिन यहां पर पूरी जो सीड़ियां है उनको पर चदर कसे हुए तो बहुत अच्छी बात है यहां पर रेलिंग लगी हुए ताकि यह चड़ने होता नहीं कोई कर दो दोस्तों यह जो मंदिर दे करें पूरा मार्वल का बना हुआ है और यहां पर दिजाइन होगे ना जाह सकते हो बहुत अच्छी डिजाइन है यहां और दोस्तों यह पीछे देख सकते हो इसल्पी पॉइंट पना हुआ है इतने ठंडिया वारी है और यहां आप आपको नजारा पताता हूँ उपर से किसनी उच्छाई पारे लगए 1100 फिट की उच्छाई पर रहे हैं माताजी का मंदिर पर पर्विस दार दो बने हुए हैं वहां पर दाला बना हुआ है प्रत्मान में चोथ का बर्वाडा प्रातिन काल में बर्वाडा के नाम से जाना जाता था और अचिन काल के समय यह हैं रंतम और समराज के अंद्रगत आता था है इस मंदिर का निर्माण 1401 इसू में महराजा बीम चोहान ने करवाया था और यह हैं सक्ति गरी पहाड़ी ठंकला के अंद्रगत यह लगबख 1200 फिट उचाए पर इस्तित है माताजी का मंदिर और यहां पर करवाड़ चोथ के समय यहां पर मेला लगता है और यहां चिन काल शूद मयтन के सब्सकें नंवेर दोस्तों अब आतक चुके है नीचे अब चलते हैं जहां पर खाना बन रहा है दर्म सालाई तो धर मुखाता था जिकाता हूं तो दोस्तो खाना वाना खाके होगे फ्री तो अब चलते हैं अपने गाउं की तरफ आदे गंटे बाद हम रवाना हो जाएंगे तो मिलते हैं लेश्ट वीडियो में जेहीं जेवाज़ाइब